असलाम अलेकुम फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे कुरकुरी भिंडी जिसके लिए हमने लिए है दोसु ग्राम बंडी जिसको काट कर हमने इस तरह से चोटे तुकडों में बारिक काट लिया है पाउडर नमसालों में लिया है अब कम टेस्ट के इसाफ से ड्राइ मसाले इनको भिंडी के अंदर और कर लेते हैं इसको अच्छे से मिक्स सारे मसालों को हम इसी धना से अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आप मिर्ची ज्यादा पसंद करते हैं तो आप अपने हिसाब से इसमें मिर्ची ले लिजी अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके बेसन डाल देंगे आप देखते जाए जब तक इसमें मौस्चर है आप बेसन उसके हिसाब से डाले जब तक ये थोड़ी ड्राइस ही न हो जाए देखे ये इसमें इस तरह से हमें तयार करना है इने हमने रक दिया है ओई गर्म होने के लिए कि इसको अच्छा तेज गर्म करना है हमें देखते अब इसमें हम डाल देते हैं बिंडीung पहले हमें इसको कुछ देर ईसके ही तेज आज़ंच पर इस फ्राइड करना है पिर इसकी फ्लेम जो है गेस्की उसे लोपर कर देना है और कुछ दिर हमें इसके कूरकुरा होने तक किसी तरह से प्राइ करते रहना है देखे फ्राइ हो गई है और अच्छी सी क्रिस्पी भी हो गई है इसको निकाल लेते हैं हम प्लेट में वो डाल देते हैं इसके अंदर बची हुई सारी बिंडिया इनको भी इसी तरह से फ्राइए कर लेते हैं देखें बहुत अच्छे से फ्राइए हो रही है बहुत टेस्टी और बहुत तीजी बनाने में आप ये बनाकर जरूर ट्राइ करिए इन्शालला आपको जरूर पसंद आएगी ये टिश तो फ्रेंट्स बनकर तैयार है कुरकुरी भिंडी आपको ये रेसेपी अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक करिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए थेंक्स फॉर वाचिंग अल्ला आफीज